NBN National Breaking News सच्चाई का साथी क्योंकि इस वीडियो के आखिर में आपके लिए एक बहुत बहुत जरूरी वीडियो सजेस्टेड है कुछ यूट्यूब मिडिया में बताया जा रहा है कि बाबा राम रहीम अपनी महुबोली बेटी हनीप्रीत के साथ शारीरिक संबंध थे पर इस्क कोई ठोस सबूप नहीं है लेकिन अबर 30 दिन की फरारी के बाद हनीप्रीत आखिरकार पुलिस की गिरफ्त में आई लेकिन वो इतने दिनों कहां रही यह अब तक किसी को नहीं पता चला इसी बीच एक बवालिया बाबा ने यह बड़ा दावा किया है कि इस फरारी के दौरान हनीप्रीत ने उनके साथ भी दो राते गुजारी है अपनी उल जलूल हरकतों से सुर्किया बटोरने वाले इस बाबा से पूरा देश वाकिफ है यह एक ऐसे स्वन्य भू संथ हैं जिनको फरजी बाबाओं की ओफिशिल लिस्ट में शामिल किया गया है हम बात स्वामियों की ही कर रहें स्वामियों ने हाल ही में एक उनलाइन पोर्टल को दिये इंटर्व्यू में दावा की हनीप्रीत खुद दिल्ली में आकर उनसे मिली और वह उनके साथ दो दिन तक रही कई बार सरयाम पिटाई जेल चुके स्वामियों ने कहा की वह हनीप्रीत के साथ हैं क्योंकि उन्हें लगता है की वह निर्दोश है और बेवजह उसे फंसाया जा रहा है इनका कहना है की हनीप्रीत एक हिंदू लड़की है जिसका असली नाम पा रियंका तनेजा है और जब भी कोई हिंदू मुसीबत में होगी तो मैं उसको कंधा देता हूँ स्वामियों का यहां तक दावा है की बाबा राम रहीम के जेल जाने से पहले भी वह हनीप्रीत के संपर्प में थे वो महरौली के फार्म हाउस में भी कई बार उसके साथ में रहे हैं इस इंटर्व्यू में स्वामियों ने ये भी कहा की जल्दी ही हनीप्रीत के साथ फिल्म करने वाले हैं अब हनीप्रीत तो जेल चली गई है और उसके साथ ही स्वामियों का फिल्मी सपना भी यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स करें अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेर और हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी जरूर दबाए यह बिलकुल फ्री है ऐसा करने से आपको महत्वपून खबरों की अपडेट आपको मिलती रहेगी और हम आपके लिए अच्छी वीडियो लेके आते रहेगे अपना चैनल NBN सब्सक्राइब करने के लिए जब आप स्क्रीन पर दिखाई गए NBN के सकल पर क्लिक करके सब्सक्राइब करेगे तो आटोमेटिक सब्सक्राइब होगा पर घंटी जरूर दबाई और दिखाई गई अनिया ये तीन वीडियो में कोई भी देखे क्यूंकि य इस वीडियो को लाइक, शेर, कमेंट्स चरूर करें धन्यवाद आपका दिन शुभ हो